एवरीवन, मैं हूं Raksha और वेलकम करती हूं आपकी अपनी चैनल raksha ki rasoi vlogs में। तो अगर आप नए यूट्यूबर हैं या यूट्यूब पर आने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले इतना जान लीजिए कि यूट्यूब प्लेटफॉर्म है एक वीडियो का, यानी कि यहाँ पर हमें कोई भी नॉलेज है हमारे पास, उसका हमें वीडियो बना के यूट्यूब पर अपलोड करना है, ठीक है। उसी के हम आगे चल के पैसे पाते हैं। तो अब हम कोई वीडियो बनाते हैं तो हमें उस वीडियो को नीड होती है एडिटिंग की। एडिटिंग क्या होता है थोड़ा सा समझ लीजिए। जैसे हमने कोई भी वीडियो बनाई, अब मान के चलो हमने वीडियो बनाई, वो वीडियो हमारी बन गई तीस मिनट की, पैंतीस मिनट की, बीस मिनट की, पच्चीस मिनट की। अब यार उसमें बहुत सी चीजें बोरिंग है, मतलब किसी चीज को हम दिखा रहे हैं तो हो सकता है हमें उसको काफी देर तक दिखाना पड़े। अब अगर हम इतना लंबा वीडियो यूट्यूब पर डालते हैं तो जो हमारे व्यूवर्स हैं वो बोर हो जाएंगे। जैसे मैं कुकिंग की वीडियो बनाती हूँ, हमारी सब्जी पक रही है, अब सब्जी पक रही है तो हम उसको दिखाते थोड़े ना रहेंगे ना, तो हमें क्या होता है बहुत से पार्ट को कट करना पड़ता है, ठीक है। तो कारण कोई भी हो सकता है वीडियो को कट करने का, लेकिन हमें उसको शॉर्ट करना पड़ता है। कभी हमें वीडियो की स्पीड बढ़ानी पड़ती है, तो कभी कटिंग, कुछ इफेक्ट्स, मतलब कुछ ना कुछ हमें उसमें करना पड़ता है। तो इसको कहते हैं वीडियो की एडिटिंग करना। वैसे अगर आप सिर्फ कटिंग करके भी डाल देंगे तब भी काम चल जाएगा, लेकिन उसमें जो वीडियो की मतलब प्रोफेशनली नहीं दिखता है वीडियो उसमें, ठीक है। तो आज मैं आपको वीडियो की बिल्कुल पूरी एडिटिंग करना बताऊंगी ताकि कोई भी व्यूवर्स आपके वीडियो को देखे तो उसको लगे, उसको मजा आए आपके वीडियो को देखने में, ठीक है, एकदम बोरिंग सा ना लगे। तो आज मैं बहुत बढ़िया वीडियो की एडिटिंग पूरी स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी। इससे पहले भी मैंने आपके साथ video editing की वीडियो शेयर की थी, बट उसमें थोड़ा सा मुझे मन में संतुष्टि नहीं थी, मुझे लग रहा था मैंने काफी पार्ट छोड़ दिए हैं। तो आज मैं मोबाइल से ही वीडियो की एडिट करना बताऊंगी। तो मैं जिस सॉफ्टवेयर से एडिटिंग करने वाली हूँ वो है kinemaster. kinemaster एक बेस्ट सॉफ्टवेयर होता है मोबाइल से। जो नब्बे परसेंट यूट्यूबर्स होते हैं ना, चाहे वो नए हो चाहे वो बड़े क्रिएटर्स हो, वो ज्यादातर kinemaster का ही यूज करते हैं, क्योंकि इसमें ऑल इन वन सभी फीचर्स मिल जाते हैं, आप सब कुछ उसमें कर सकते हो। तो आज मैं आपको फ्री वर्जन भी बताने वाली हूँ कि फ्री वर्जन हम कैसे यूज करेंगे। तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, वहां पर जाकर के डाउनलोड कर लीजिएगा। पिछली बार आप बोल रहे थे कि Raksha वो डाउनलोड नहीं हो रहा है उस लिंक से, बट आज मैं दूसरी लिंक दे रही हूँ, तो वहां पर जाकर आप उसको डाउनलोड कर लीजिए। तो फ्री वर्जन से होता क्या है कि जो ऊपर साइड में kinemaster लिख के आता है ना, वो नहीं आएगा। तो मैंने अभी तक फ्री वर्जन ही यूज किया है kinemaster का, बट इस मंथ ही मैंने पेड वर्जन लिया था, क्योंकि मुझे ये चेक करना था कि पेड वर्जन से कितने सारे फीचर्स हमें मिल जाते हैं। तो मैंने उसको चेकआउट कर लिया है, तो वो मेरे हिसाब से ठीक है। लेकिन अगर आप नए हैं तो खर्चा मत करिए, क्योंकि kinemaster का जो पेड वर्जन है काफी महंगा है, साढ़े तीन सौ रुपये का मंथली है। तो फ्री वर्जन ही यूज करिए और पूरा वीडियो देखिएगा, मैं बहुत अच्छे से समझाऊंगी। वीडियो लंबा हो जाएगा, इस चीज का ध्यान रखिए, क्योंकि मैं नहीं चाहती कि मैं कोई लपसी सी चढ़ जाऊं और आपको कुछ समझ में ना आए। तो बिल्कुल धीरे धीरे हर चीज समझाने वाली हूँ। वीडियो लंबा हो तो प्लीज कॉम्प्रोमाइज करिएगा, हर चीज आपको एक ही वीडियो में समझ में आ जाएगी, आपको दूसरा वीडियो देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और वीडियो अच्छा लगे तो भाई लाइक शेयर करना तो बिल्कुल बनता है। आपका लाइक शेयर और कमेंट मुझे बताता है कि मैं बहुत अच्छे वीडियो डाल रही हूँ, आपको काफी हेल्प मिल रही है।
ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो।
तो इसके लिए फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये है kinemaster app. इसको आप या तो प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए या मैंने जो लिंक दी है आप वहाँ से इसको डाउनलोड कर लीजिएगा। तो सबसे पहले हम इस पर क्लिक करेंगे और जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये ओपन हो जाएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने कितने सारे वीडियोस, मतलब मेरी दोनों चैनल के वीडियो इसी से ही एडिट होते हैं। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, ये जो ऊपर प्लस का आइकन दिख रहा है ना न्यू प्रोजेक्ट करके, हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पर प्रोजेक्ट नेम, मतलब जैसे बहुत सारी वीडियोस हम एडिट करते हैं ना तो हमें याद नहीं रहता है कि कौन सा था वो वीडियो, तो इसके लिए आप यहाँ पर प्रोजेक्ट का नाम दे सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पर नाम दे देती हूँ kinemaster tutorial या एडिटिंग ऐप, ठीक है, ये नाम दे देती हूँ और कुछ भी दे दीजिए। अब यहाँ पर ध्यान से देखिए, ये होते हैं एस्पेक्ट रेशियो, यानी कि ये साइज़ होते हैं इसमें कि आप किस साइज़ में बनाना चाहते हैं। जैसे पहला साइज़ होता है सोलह बाई नौ का, तो जब भी आप लॉन्ग वीडियो बनाएं तो सोलह बाई नौ के रेशियो में ही बनाइएगा। तो ये यूट्यूब के लिए स्पेशली होता है, लेकिन इसी वीडियो को आप इंस्टा पर भी डाल सकते हो, फेसबुक पर भी डाल सकते हो इसी साइज़ में। लेकिन अगर आप शॉर्ट वीडियो बना रहे हो या रील्स बना रहे हो, मतलब एक मिनट के अंदर का वीडियो, तो आपको नौ बाई सोलह लेना है। बस इन दोनों से हमको ज़्यादातर मतलब रहता है, बाकी इन साइज़ से हमें कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि वैसे देखा जाए तो वन बाई वन इंस्टा के लिए होता है, लेकिन यही इंस्टा में भी चला जाता है। तो अलग से बार बार आप कहाँ तक साइज़ चेंज करेंगे, तो इन दोनों का ही इस्तेमाल करिएगा। तो सबसे पहले हम सोलह बाई नौ ले लेते हैं, क्योंकि हम यूट्यूब वीडियो के लिए एडिटिंग आपको सिखाने वाले हैं, फुल एडिटिंग। तो हमने ये सिलेक्ट कर लिया। अब हम जाएंगे क्रिएट पर, और जैसे ही हम क्रिएट पर जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो एक नया पॉपअप खुल गया है। और यहाँ पर आप देखिए कितने सारे आपको फ़ोटोज़ वीडियो नज़र आ रहे होंगे। ये सारे मेरी ही गैलरी की फ़ोटोज़ वीडियो हैं, ठीक है। सबके अलग-अलग होते हैं, जैसे स्क्रीनशॉट्स के अलग हो गए, कैमरा के अलग, इंस्टाग्राम के अलग, ठीक। अब यहाँ पर लिखा हुआ है पहला इमेज एसेट्स, ये होते हैं kinemaster की तरफ से कुछ बैकग्राउंड। इस पर हम क्लिक करेंगे तो ये देखिए ये काफ़ी बैकग्राउंड दे देता है। मान के चलिए कभी-कभी हमें फ़ोटो से वीडियो बनाना होता है, तो इस तरीके से हम यहाँ पर किसी पर भी क्लिक करेंगे और हमें बैकग्राउंड मिल जाएंगे। ये देखिए ये हमें बैकग्राउंड मिल गए ना, तो ये इनकी तरफ से कुछ बैकग्राउंड होते हैं। तो फिलहाल हम बैकग्राउंड को डिलीट कर देते हैं। तो बस इसको हम सिलेक्ट करेंगे, बगल में डिलीट का बटन है, इसको हम क्लिक कर देंगे तो ये डिलीट हो जाएंगे, क्योंकि मैं आपको वीडियो की एडिटिंग बताने वाली हूँ। तो यहाँ पर आपको कुछ चीज़ ध्यान में रखनी होगी। सबसे पहले यहाँ पर एक ये जो आप साइड में देख रहे हैं ना, ये जो बार है, ये ऑप्शन आपको सीखने हैं, और ये जो बीच में गोला गोला नज़र आ रहा है, मतलब गोल गोल सा, इनको आपको सीखना है। बस यही मेन है इसमें, इसी में बहुत फीचर्स मिलते हैं। मतलब kinemaster में इतना कुछ मिलेगा कि आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। तो हम क्या करेंगे, हम जाएंगे मीडिया पर। मीडिया पर जाने के बाद यहाँ पर हम एक दो फाइल ले लेते हैं। जैसे मैं ये ले लेती हूँ, एक ये। आज मैं कुकिंग वीडियो से आपको नहीं सिखाऊंगी क्योंकि कुकिंग वीडियो में ना बहुत ज़्यादा ही क्लिप्स होती हैं तो आप कंफ्यूज हो जाते हो। तो मैंने सिंपल सी दो तीन क्लिप ले ली हैं। अब हम इसको कैंसिल करेंगे तो ये हमने तीन क्लिप ले ली हैं। जो आप लोगों को सिखाती हूँ ये वही मैंने क्लिप ले ली है। अब यहाँ पर सबसे पहले मैं आपको सिखाऊंगी कि इसकी हमें आवाज़ को बंद कैसे करना है। तो यहाँ पर देखिए, कुछ लोग वॉइस ओवर करते हैं, कुछ लोग डायरेक्ट बोलते हैं। जैसे इस वीडियो में मैं डायरेक्ट बोलती हूँ, ठीक है, वॉइस ओवर नहीं करती हूँ। और जो कुकिंग की वीडियो होती है उसमें मैं वॉइस ओवर करती हूँ। तो अगर आप वॉइस ओवर करते हैं तो आपको करना क्या है, ये जो क्लिप है ये देखिए, ये जो बीच में प्लस का निशान आपको मिलेगा ना, ये इसका मतलब है कि ये क्लिप अलग है और ये क्लिप अलग है, ठीक है। जहाँ जहाँ आपको प्लस का निशान मिलेगा वो क्लिप अलग अलग होती है। तो हम एक क्लिक सॉरी क्लिप पर क्लिक करेंगे, जैसे ही हम इसको दबाएंगे तो ये किनारे पर पीली पीली पट्टी नज़र आ रही है ना, ये सिलेक्ट हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पर लिखा हुआ है मिक्सर, तो कुछ जगह लिखा होगा ऑडियो, ठीक है। इस तरह से साउंड का मतलब सिंबल बना होगा, तो आपको साउंड के सिंबल पर जाना है और इस तरह से इसको बंद कर देना है। ये देखिए नीचे, तो इसमें अब जो भी मैं बोल रही हूँ वो बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आएगी, देखिएगा, ठीक है। तो इस तरह से जो मेन वॉइस है उसको हम बंद कर सकते हैं। जैसे किचन में आवाज़ आती है बर्तनों की या कुछ भी, तो अब मैं इसको फिर से खोल देती हूँ, तो अब देखिएगा मेरी आवाज़ आएगी।
हाय एवरीवन, मैं हूं Raksha और आप देख रहे हैं raksha ki rasoi vlogs.
ठीक है, तो इस तरह से हम इसको बंद कर देंगे। अगर आपको नीड नहीं है बंद करने की तो मत करिएगा। तो यहाँ पर हमने मीडिया वाला ऑप्शन सीख लिया है, कुछ नहीं है, केवल हमें यहाँ से सिलेक्ट करना है। अब मैं आपको सिर्फ जो एक हमने क्लिप ली है वीडियो की, पहले मैं आपको इसकी एडिटिंग सिखाऊंगी, फिर मैं इन ऑप्शन पर जाऊंगी, ठीक है। जो लेयर है, रैकअप है, ये ऑडियो है, ये मैं आपको बाद में सिखाती हूँ। तो मान के चलो मैंने इसको क्लिक किया इस तरीके से, जब हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर काफ़ी फीचर्स खुल जाते हैं, ये देखिए बहुत सारे खुल जाते हैं। तो मैं इनमें से आपको मेन मेन जो आपके काम के हैं वही बताऊंगी, ठीक है। तो सबसे पहले आता है यहाँ पर रिप्लेस। रिप्लेस का मतलब होता है, इसका मतलब होता है कि इस क्लिप की जगह हमें कोई दूसरी आ, मतलब वीडियो या फोटो चाहिए, तो ये ख़त्म हो जाएगी, दूसरी आ जाएगी, ठीक है, जैसा कि नाम से ही आप समझ सकते हो। तो यहाँ पर मैं कोई भी सिलेक्ट कर लेती हूँ, ये मैंने ले लिया, तो देखिए वहाँ पर वो वीडियो चली गई और फोटो आ गई, ठीक है। तो ये होता है रिप्लेस का मतलब। तो हम क्या करेंगे, जब भी हम कोई भी एडिटिंग करते हैं और हम चाहते हैं कि अब ये गलत हो गया, हमें फिर से वहीं जाना है, तो यहाँ पर ये जो ऑप्शन मिल रहा है ना गोल गोल, ये होता है अंडू रीडू, जैसे कंप्यूटर में होता है। तो हम इसको दबा देंगे तो वापस से वो क्लिप हमारी आ गई है, ठीक है। तो अब हम इसको सिलेक्ट करेंगे तो हमने रिप्लेस सीख लिया। अब आता है ट्रिम। ट्रिम का मतलब होता है हमें किसी पार्ट को कट करना है, जैसे हमने कुछ गलती कर दी तो हमें कट करना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, ठीक है। तो चलिए पहले मैं इसकी आवाज़ बढ़ा देती हूँ, फिर मैं आपको बताती हूँ। अब मैं यहाँ पर कुछ बोल रही हूँ।
हाय एवरीवन, मैं हूं Raksha और आप देख रहे हैं raksha रसोई
vlogs.
नहीं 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 नहीं
नहीं नहीं। तो मैंने यहाँ पर बोला नहीं नहीं नहीं, मतलब ये क्लिप मुझसे गलत हो गई, तो मैं इतनी क्लिप को डिलीट करना चाहती हूँ, ठीक है। तो मैं फिर से थोड़ा सा सुनती हूँ इसको।
नहीं नहीं।
अब वहीं पे मैं इसको दबा करके रोक दूंगी, पुश कर दूंगी। अब ये जो लाइन दिख रही है ना रेड कलर की, ये जहाँ पर है वहीं से इसकी कटिंग होगी। तो हम फिर से सिलेक्ट करेंगे। अब ये देखिए लाइन है, तो ये वाला जो पार्ट है ना जो मुझे कट करना है, ये हो जाएगा लेफ्ट और ये इस तरफ का हो जाएगा राइट। तो अभी हमें गलती कहाँ हुई, स्टार्टिंग में हुई, इस तरफ गलती हुई हमसे, ठीक है। हमें इसको कट करना है, तो हम क्या करेंगे, कैंची पर जाएंगे और ट्रिम लेफ्ट कर देंगे। ये देखिए ट्रिम हमने लेफ्ट कर दिया तो वो पार्ट हमारा गायब हो गया जो मुझसे पहली गलती हुई थी।
हाय एवरीवन, मैं हूं Raksha और आप देख रहे हैं
raksha ki rasoi vlogs, ठीक है। तो अब हम वापस इसको फिर यहीं दबा देंगे तो फिर से हमारी वही क्लिप आ जाएगी। अब मैं फिर से आपको बताती हूँ, जैसे आपको ट्रिम राइट तरफ का करना है, इस तरफ का करना है, तो आप इसको दबाएंगे तो ये ट्रिम हो जाएगा। फिर हम इसको दबा देते हैं तो वापस से फिर आ जाएगा। अब आपको मान के चलिए स्प्लिट करना है। स्प्लिट का मतलब होता है किसी चीज़ को तोड़ना। जैसे ये पूरी क्लिप है, इसको हमें दो भागों में कट करना है, बीच में कोई इफेक्ट देना है, हमें तोड़ना है, दो पार्ट में करना है, तो हम स्प्लिट कर देंगे तो ये बीच से ब्रेक हो जाएगी। देखिए यहाँ पर भी आ गया ना प्लस का निशान, तो बीच से ब्रेक हो जाएगी, क्योंकि इसमें बहुत सारे इफेक्ट वगैरह होते हैं ना, तो हमें देने पड़ते हैं, तो इसलिए इससे ये हो जाएगा, आपकी जो वीडियो है वो टूट जाएगी, बीच से ब्रेक हो जाएगी, ठीक। तो ये दोनों ऑप्शन, ऑप्शन आपने समझ लिए, स्लिप की अभी आपको कोई ज़रूरत नहीं है। अब मिक्सर आपने समझ ही लिया, इससे वॉल्यूम कम हो जाती है। अब आती है स्पीड, ठीक है। तो स्पीड पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ से हम किसी भी वीडियो की स्पीड को बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, यानी कि स्लो मोशन में भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे वन है तो ये मैं टू पर कर देती हूँ। तो अब मैं जो कुछ बोलूँगी बहुत जल्दी जल्दी बोलूँगी, देखिएगा। ठीक है, तो मैंने यहाँ पर कितने जल्दी बोला। अब मैं इसको कर देती हूँ स्लो मोशन में, तो इस तरफ जाएंगे तो ये स्लो हो जाएगा। तो एक पे तो नॉर्मल होता ही है, तो हम यहाँ पर कर देंगे 5.5 पे या 0.15 पे। अब मैं आपको सुनवाती हूँ। तो देखिए कितना स्लो हो गया कि मेरी आवाज़ भी आपको समझ में नहीं आ रही होगी, एकदम स्लो मोशन में हो गया। तो जो स्लो मोशन के वीडियो बनते हैं ना, वो इसी से बनते हैं। तो वापस से हम इसको वन पे कर देते हैं, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कि स्पीड का क्या काम है। रिवर्स का मतलब होता है जो चीज़ हम बोल रहे हैं वो जस्ट उल्टा हो जाएगा। जैसे मैजिक वाले वीडियो, मैं अभी इसके लिए एक अलग से क्लिप लेती हूँ, फिर आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर मैं आपके लिए कुकिंग की क्लिप लेती हूँ ताकि आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए, ठीक है। तो ये मैंने आ, ये ले ली है, ठीक।
ये लेने के बाद अब हम इस पर क्लिक करेंगे और जाएंगे रिवर्स पे, और रिवर्स पे जाएंगे तो यहाँ पर ये देखिए कुछ इस तरह से प्रोसेसिंग शुरू हो जाएगी। तो रिवर्स का मतलब होता है जो हमने दिखाया उसका जस्ट उल्टा हो जाना। आपने देखे होंगे कई मैजिक वीडियो होते हैं, वो लोग झरने से नीचे गिर रहे हैं, लेकिन जब रिवर्स कर देते हैं तो क्या होता है, मतलब पानी में गिर गए, ऊपर उठ करके ज़मीन में पहुंचते हैं। तो हम लोगों को लगता है कितना बढ़िया जादू हो रहा है, मैजिक हो रहा है कि सीधे उठ के इतना, मतलब कोई कैसे उड़ के ऊपर पहुंच सकता है। तो इस तरीके से मैजिक वीडियो भी बनाए जाते हैं। तो अभी मैं दिखाती हूँ आपको। तो देखिए रिवर्स कंप्लीट हो गया। अब आप ध्यान से देखिएगा, मैंने जो कुछ भी किया था जस्ट इसका उल्टा हो रहा है। मैंने रबड़ को उठाया था बट इसमें रखते हुए दिखाया जा रहा है। साबूदाना को चम्मच से नीचे गिराया था बट ये देखिए साबूदाना सारे उठ के चम्मच के अंदर आ रहे हैं और उल्टा हो रहा है, हो रहा है ना। तो इस तरह से लग रहा है जैसे कुछ जादू हो, बहुत ज़रूरत पड़ती है। तो इसको हम डिलीट कर देते हैं। तो इसका यूज़ भी आप अपनी रेसिपी वीडियो या जो भी बना रहे हैं उसमें कर सकते हो। अब इसके बाद वापस से हम इसको क्लिक करेंगे, रिवर्स हो गया। पैन एंड जूम, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ। पैन एंड जूम पे जाएंगे तो ऊपर जो दो बॉक्स बने हैं ना, तो ऊपर आपको जाना है और मान के चलो आप मेरा सिर्फ चेहरा भर दिखाना चाहते हैं इसमें, ठीक है, मुझे पूरा पार्ट नहीं दिखाना है, तो मैंने इसको चेहरे भर पे खींच दिया, दो उंगलियों की मदद से इस तरह से खींच दिया। तो यहाँ पर देखिए एक छोटा सा बॉक्स और आ गया है जिसमें मेरा फेस भर दिख रहा है। अब हम क्या करेंगे,
ये जो बीच में आपको इक्वल यानी कि बराबर का निशान दिख रहा है ना, इस पर क्लिक करेंगे।
करेंगे तो यहाँ ये जो क्लिप है शुरू से आखिरी तक पूरा मेरा चेहरा ही नजर आएगा आपको। देखिएगा मैं दिखाती हूँ।
हाय एवरीवन, मैं हूँ Raksha.
फ्रेंड्स यहाँ पर मेरी डबल आवाज़ आ रही है, एक्चुअली मैंने ध्यान नहीं दिया, एक उसमें वॉइस क्लिप रह गई थी। इस
आप देख रहे हैं raksha ki rasoi.
देखिए जब तक ये क्लिप चलेगी पूरे में मेरा चेहरा भर नजर आएगा। अब ये दूसरी क्लिप आ गई है तो इसमें अब मेरा पूरा फेस दिख रहा है, ठीक है। तो अब इसको हम क्या करेंगे, फिर से जाएंगे पैन एंड जूम पर, तो प्लस के आइकन को ख़त्म कर देंगे और यहाँ पर, यहाँ पर अगर आखिरी में आप चाहते हैं कि धीरे धीरे क्लिप स्टार्ट हो मेरे चेहरे से और आखिरी में आए बिल्कुल पूरा पूरी बॉडी आ जाए, तो हम इस तरह से खींच के इसको कर देंगे। तो नीचे वाले बॉक्स में हमने पूरी बॉडी कर दी है, ऊपर वाले बॉक्स में हमने आ, फेस का मतलब फेस भर कर दिया है। अब देखिएगा ये कैसे चलेगी।
हाय एवरीवन, मैं हूं Raksha और आप देख रहे हैं raksha ki rasoi vlogs. नहीं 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 नहीं। हाय एवरीवन, मैं
तो आप समझ चुके होंगे जैसे हम कोई रेसिपी वीडियो बनाते हैं तो हम शुरुआत में बिल्कुल जूम करके दिखाते हैं पास से, फिर धीरे धीरे वो दूर हो जाती है। या हम कभी ग्रेवी वगैरह बनाते हैं तो पहले वो दूर रहती है, फिर धीरे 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 आपके बिल्कुल पास में नज़र आने लगती है। तो वो इस टाइप की इफेक्ट आप दे सकते हो। अब फिर से हम इसको क्लिक करते हैं और इसको वापस से नॉर्मल कर लेते हैं। अब यहाँ पर है रोटेट एंड मिरर, इसमें आपकी जो क्लिप है वो घूम जाएगी। जैसे हम इसको करेंगे, हम रोटेट कर देंगे इस तरह से, तो ये ऐसे में आ गई। फिर हम करेंगे तो ये उल्टा हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको कर सकते हो। तो ये तो ऐसा कोई बताने की खास बात है नहीं।
ठीक, ये हो गया। इसके बाद आता है फ़िल्टर। यहाँ पर आपको बहुत सारे फ़िल्टर मिल जाएंगे, जैसे बेसिक, यहाँ से आप फ़िल्टर यूज कर सकते हो। ठीक है, तो ये आप खुद करके देख लीजिएगा। इनके फ़िल्टर मुझे बहुत ज़्यादा पसंद नहीं आते हैं, बट काफ़ी चीज़ें अच्छी हो जाती हैं, आप देख लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर जो भी फ़िल्टर लेना हो आप इस तरीके से सिलेक्ट कर सकते हैं, और अगर नहीं चाहिए तो ऊपर नन पर क्लिक कर दीजिए तो ये अपनी ओरिजिनल फ़ोटो में आ जाएगी। फिर से हम इसको क्लिक करेंगे। अब हम जाएंगे एडजस्टमेंट पे। एडजस्टमेंट से इसमें आप अपनी तरफ से ब्राइटनेस बढ़ा सकते हैं, कंट्रास्ट बढ़ा सकते हैं। जैसे ब्राइटनेस बढ़ा के दिखाऊं मैं, ये देखिए, ये बढ़ा दी मैंने, ये घटा दी। ठीक है, तो इस तरीके से कंट्रास्ट में देखिए चमक बढ़ जाती है। तो मुझे ज़्यादातर यूज करना पड़ता है कंट्रास्ट का, मैं थोड़ी सी शाइनिंग बढ़ा देती हूँ अपनी कुकिंग वीडियो में। ठीक है, तो इस तरह से आप सभी में इफेक्ट दे सकते हो। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आप करके देख लीजिएगा। अब आता है, फिर से सिलेक्ट करेंगे, एडजस्टमेंट हो गया, क्लिप ग्राफिक। अब यहाँ पर बहुत ज़रूरी, इससे आप बहुत सारे इफेक्ट दे सकते हो। तो हम क्लिप ग्राफिक में क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे इफेक्ट आ जाएंगे। ठीक है, तो ये मेरा पेड वर्जन है, मैंने पेड वर्जन ले लिया था, तो इसमें ज़्यादा इफेक्ट है, आपको ज़्यादा नज़र नहीं आएंगे। जैसे कोई भी मैं एक लगा के देख लेती हूँ, जैसे मैंने ये लगाया तो मेरी जो क्लिप आएगी ना, देखिए किस तरीके से आएगी, ये देखिए। तो इस तरीके से जो वीडियो होता है ना, बहुत प्रोफेशनल लगता है। तो फ्री वाले में बहुत ज़्यादा नहीं मिलेंगे, लेकिन फिर भी आपको कुछ मिलेंगे। तो यहाँ पर मैं और दूसरा चेंज करके आपको दिखाती हूँ। जैसे मैं ये कर देती हूँ, तो आप देख सकते हो किनारे पर इस तरह से फ्रूट्स आ गए, बीच में मैं बोल रही हूँ। तो इस तरीके की आप इफेक्ट अपने वीडियो क्लिप में दे सकते हैं। फिर से हम क्लिक करेंगे, ग्राफिक को हम नन कर देते हैं, हमें कोई इफेक्ट नहीं चाहिए। अब मैं आपको आगे बताती हूँ, इससे कुछ नहीं होता है, हल्का सा एक किनारे पर शेडो टाइप की आ जाती है। ठीक है, ये जो बिग नेट है ना, इससे तो हम इसको कैंसिल कर देंगे। वॉल्यूम इन्वेलप से कुछ नहीं, थोड़ा बहुत वॉल्यूम इफेक्ट आ जाता है, तो इसकी मैं प्रेफर करूँगी, कोई ज़रूरत नहीं है। और नीचे जाएंगे हम तो ये आता है EQ से कोई मतलब नहीं, रिवर्ब से कोई मतलब नहीं, वॉइस चेंजर। यहाँ पर थोड़ा सा आपको समझना होगा, तो इसके लिए मैं अपनी आवाज़ को पहले फुल कर देती हूँ। फुल करने के बाद हम इसको क्लिक करेंगे। अब हम जाएंगे वॉइस चेंजर पर। कुछ लोग अपनी आवाज़ नहीं देना चाहते, उनको पसंद नहीं होती है, तो यहाँ पर kinemaster हमें कुछ आवाज़ें देता है। जैसे आ, ये काफ़ी हैं, इसमें बहुत सारी हैं, तो मैं आपको सुनवा देती हूँ, कुछ एक दो दे देती हूँ। जैसे मैंने यहाँ पर वुमेन की कर ली तो चेंज हो जाएगी।
hii everyone, मैं हूं Raksha और आप देख रहे हैं raksha ki rasoi vlogs. नहीं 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 नहीं।
ठीक है, तो इस तरीके से हम दूसरी करके देखते हैं।
hii everyone, मैं हूं Raksha और आप देख रहे हैं Raksha.
ठीक है, तो रोबोट की भी है, मैन की भी है, देखिए।
Hi everyone, मैं हूं Raksha और आप देख रहे हैं raksha ki rasoi vlogs. नहीं नहीं नहीं।
ठीक है, किड्स भी, भी आपको मिल जाएगी।
hii everyone, मैं हूं Raksha और आप देख रहे हैं raksha ki rasoi.
vlogs. नहीं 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 नहीं
ठीक है, तो इस तरीके से आप इसमें अपनी आवाज़ को चेंज कर सकते हैं। कुछ लोग होते हैं ना, उनको अपनी आवाज़ अच्छी नहीं लगती, तो इस तरीके से अगर आपको ज़रूरत है तो कर लीजिए, वरना अपनी आवाज़ तो सबसे बढ़िया है जो भगवान ने हमें दी है। हमें किसी की आवाज़ की ज़रूरत नहीं है, हमारी खुद की एक पहचान होनी चाहिए। तो ठीक है, इस तरीके से आप समझ गए होंगे। फिर हम इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप क्या बचा है सिखाने को, ये अब कुछ नहीं है, आपके मतलब का नहीं है। और हाँ, ये ज़रूर चीज़ है, ये जो तीन लाइन दिख रही है आपको, इस तरीके से करेंगे तो ये सारे ऑप्शन इस तरह से एक एक करके आएंगे। अगर आप ये वाला सिलेक्ट कर देंगे तो ये सारे ऑप्शन आपको ऐसे में नज़र आएंगे। ये देखिए, साथ ही में है तीन ऊपर, फिर उसके नीचे तीन, इस तरीके से आपको सारे इकट्ठे दिख जाएंगे। ठीक है, तो मैं फ़िलहाल यही कर देती हूँ इस तरीके से। तो ये आपने समझ लिए होंगे, ये हो गई आपकी एक क्लिप की एडिटिंग, मतलब एक वीडियो में आप इस तरह की इफेक्ट दे सकते हैं। आपको लगता है कि मुझे इतने पार्ट में ये इफेक्ट देना है तो वहीं से ट्रिम कर लीजिए, सॉरी स्प्लिट कर दीजिए, दो भागों में तोड़ दीजिए, फिर उसको सिलेक्ट करके आप ये इफेक्ट दे सकते हो। तो आपने क्लिप की सीख ली। अब मैं आपको बताती हूँ इन क्लिप के बीच में ये जो प्लस होता है ना, इसके भी बहुत सारे ऑप्शन होते हैं। तो चलिए हम इसके प्लस के आइकन पर क्लिक करते हैं। कुछ लोगों के में प्लस बना रहता है, कुछ लोगों के में एक छोटा सा बॉक्स बना रहता है। तो हम प्लस पर क्लिक करेंगे, जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो इसमें बहुत सारे हमें इफेक्ट मिल जाएंगे। ठीक है, आपने देखा होगा मैं अक्सर इफेक्ट देती हूँ। तो इस पर जैसे हमें ये पसंद है, मुझे याद है तो ये पसंद है गैलेक्सी फ्रॉस्ट करके। तो जब भी एक क्लिप खत्म होगी तो उसके बीच में ये इफेक्ट आएगा, देखिएगा।
मैं हूँ Raksha और आप देख रहे हैं।
ठीक है, अब ये आगे दूसरा मुझे मिला, ये देखिए, इसमें मैं कोई दूसरा इफेक्ट दे देती हूँ, ये वाला।
एक क्लिप बना ली और एक क्लिप में और बना ली।
ये मेरा रूम है फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं वीडियो को एडिट करती हूँ।
हूँ।
ठीक है, तो इस तरह से अगर आपको बीच में इफेक्ट देना है, आपको लग रहा है कि बीच में इफेक्ट देंगे तो हम बीच में कैंची पर जा करके इसको स्प्लिट कर देंगे, तो यहाँ पर प्लस का निशान बन जाएगा और हम यहाँ पर भी इसको कोई भी इफेक्ट दे सकते हैं।
और देखिए मैं आपको ये है, तो इसी में मुझे शांति मिलती है, एसी चला लेती हूँ और
ठीक है, तो इस तरीके से आप इसमें इफेक्ट दे सकते हैं। इफेक्ट को ख़त्म करना है, वापस से जाइए, नन पर क्लिक कर दीजिए तो इफेक्ट ख़त्म हो जाएगा। तो आपने वीडियो की जो मेन एडिटिंग है वो सीख ली, इसके बीच में जो प्लस है उसकी भी सीख ली। अब आते हैं हम अपने मेन ऑप्शन पर, जो कि ये सर्कल में बने हुए हैं। ठीक है, फिर उसके बाद मैं साइड वाले ऑप्शन भी आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले मीडिया आपने सीख ही लिया। मीडिया पर जा करके आप कोई भी अपनी वीडियो क्लिप या फोटो ले सकते हो, तो इसको कोई ज़रूरत नहीं है बताने की। अब आता है लेयर। kinemaster में ये सबसे बेस्ट ऑप्शन होता है लेयर का। तो लेयर से आप क्या क्या कर सकते हो, लेयर पर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आता है पहला मीडिया। मीडिया का मतलब होता है, मतलब लेयर का मतलब होता है कि एक के ऊपर दूसरी लेयर को चढ़ाना। तो जैसे हम मीडिया पर जाएंगे और हम चाहते हैं कि इसके ऊपर हमसे ये गलती हो गई तो दूसरा हम फ़ोटो लगा दें, यहाँ पर हमें अपनी ये वाली क्लिप नहीं दिखानी है। ठीक है, तो हम इसके ऊपर कोई फ़ोटो भी लगा सकते हैं। जैसे मैं ये फ़ोटो ले लूँ तो ये देखिए इस तरीके से।
एक फ़ोटो लगाना हो तो एक लगा सकते हो, दो लगानी हो तो दो लगा सकते हो। तो चलिए मैं एक और फ़ोटो ले लेती हूँ। ठीक है, इस तरीके से दो तीन जितने भी आपको इसके ऊपर फ़ोटो लगानी है तो पीछे का जो हिस्सा है वो उतना छुप जाएगा जितने में आप फ़ोटो को बढ़ा घटा देंगे। ठीक है, तो फ़ोटो पे क्लिक करिए, आपको छोटा करना है तो छोटा कर दीजिए, जितनी फ़ोटो लगानी है आप इसके ऊपर लगा सकते हैं। और अगर आपको एक ही लगानी है तो सीधे सीधे एक लगा लीजिए, कोई दिक्कत नहीं। हम इस तरीके की फ़ोटो सेलेक्ट करेंगे जो लंबाई लंबाई में हो। जैसे एक ये ले ली मैंने आ, इस तरीके से, ठीक है। ये देखिए, ये मैंने भगवान की फ़ोटो और खींच देती हूँ मैं इसको थोड़ा सा पकड़ के। इस तरीके से आप मतलब लेयर से फ़ोटो भी ऊपर से चढ़ा सकते हैं या आप चाहें तो वीडियो भी चढ़ा सकते हैं। तो इसको हम डिलीट कर देते हैं, तो जिसको भी क्लिक करेंगे डिलीट का ऑप्शन आ जाएगा, तो इसको हम डिलीट कर देते हैं। अब कभी-कभी होता है ना कि हम दो वीडियो चलाते हैं साथ में, तो वो कैसे होता है, जैसे मैं एक तो मेरा चल ही रहा है, अब हम दूसरा वीडियो उठा लेते हैं। तो यहाँ से हम उठाएंगे, ये देखिए मैंने ये ले लिया, इस पर हमने क्लिक किया, ये मेरा दूसरा वीडियो आ गया, देखिएगा चल रहा है। मैं इसकी आवाज़ तेज कर देती हूँ। तो कभी-कभी होता है ना हम लोग साइड में बताते हैं, किनारे पर रेसिपी को दिखा देते हैं।
हाय एवरीवन, मैं हूं Raksha और आप देख रहे हैं raksha ki rasoi.
तो अब इसको हमें जहाँ पर भी लगाना है, साइड में छोटे रूप में लगाना है तो हम छोटे रूप में लगा देंगे, ठीक है। और अगर हमें बड़े रूप में पूरे में ही दिखा देना है कि नहीं हमें अपनी पीछे वाली ढक देनी है, उसकी हम साइलेंट करके इसको हम इस तरीके से बड़े रूप में दिखा देंगे। ये देखिए, तो ये होता है लेयर का मतलब।
Raksha ki Rasoi.
तो इसको हम साइलेंट कर देते हैं पीछे वाले बैकग्राउंड वाली वीडियो को। ठीक, इस तरीके से आप इसको छोटा बड़ा कर सकते हो। उंगली से पकड़ के आप खींच दीजिए तो बड़ा हो जाएगा और अंदर को समेट दीजिए तो ये छोटा हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप लेयर में कोई भी चीज़ चला सकते हो। आपने देखा होगा कुछ यूट्यूबर्स किनारे पर बोलते हैं कि आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ बहुत बढ़िया उत्पम की रेसिपी, तो एक तरफ उत्पम दिखते हैं और एक तरफ वो बा, बात करती हैं, ठीक है, बोलती हैं। तो इस तरीके से आप लेयर के थ्रू इसमें वीडियो या कोई फ़ोटो है दे सकते हो। अब आता है दूसरा ऑप्शन इफेक्ट। इफेक्ट में देखते हैं बेसिक इफेक्ट। इसमें आप ब्लर कर सकते हो किसी चीज़ को, ठीक है। जैसे कभी-कभी हमें कोई अपनी पर्सनल चीज़ नहीं दिखानी या कुछ हमें लग रहा है कि हमें इस चीज़ को नहीं दिखाना, मोबाइल नंबर नहीं दिखाना, तो हम क्या करेंगे, इस पर गॉसियन ब्लर पर जाएंगे और ये देखिए इसको ये एक बॉक्स आ गया है, तो इसको हम खींच के छोटा बड़ा जहाँ पर भी आपको ब्लर करना हो, जैसे मुझे अपनी ये टी शर्ट को ब्लर करना है तो मैं इसको खींच दूंगी और देखिए ये पोर्शन ब्लर हो गया। अब जितना भी चलेगा ये धुंधला धुंधला आएगा।
ठीक है, या हमें खींच के इसको करना है ब्लर, पीछे फोटो फ्रेम लगा है ना तो इसको हमें करना है, तो हम इस पर क्लिक करेंगे और देखिए फोटो फ्रेम हमारा ब्लर हो गया है। ठीक है, तो ये होता है ब्लर, इसको हम डिलीट कर देंगे। अब एक और इसमें दूसरा ब्लर दिया गया है, वो भी हम देख लेते हैं। दूसरा ब्लर होता है मोसेक ब्लर। तो इसको हम क्या करेंगे, ये इसमें पिक्सल दिखते हैं, देखिए पिक्सल दिख रहे हैं ना हल्के हल्के से। अब मैं इसको चला के दिखाती हूँ, ये देखिए हल्के हल्के से पिक्सल नजर आ रहे हैं, तो ये इस टाइप का ब्लर होता है। तो इसको भी हम डिलीट कर देते हैं। तो लेयर का हमने दूसरा ऑप्शन भी सीख लिया। अब आता है स्टिकर। स्टिकर में यहाँ पर आपको kinemaster जो है बहुत सारे स्टिकर देता है, तो आपको जो भी यूज़ करना हो, जैसे बर्थडे है आपको बर्थडे की लगानी हो तो आप साइड में इस तरीके से लगा सकते हो। जैसे आप बर्थडे किसी को विश कर रहे हैं या कुछ भी, तो इस तरीके से आप स्टिकर लगा सकते हैं। इसको भी हम डिलीट कर देंगे। अब चलते हैं हम टेक्स्ट पर। यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट है टेक्स्ट, क्योंकि टेक्स्ट जब हम खोलेंगे ना तो इसमें हमें बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे। तो टेक्स्ट पर हम जाएंगे तो यहाँ पर हम लिखते हैं kinemaster editing app, ठीक है, ये हमने लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक बॉक्स दिख रहा है और दो तीर दिख रहे हैं। ऊपर वाले तीर को हम करेंगे तो इस तरीके से हम इसको घुमा सकते हैं, ये देखिए, ठीक है। और नीचे वाले को हम पकड़ के खींचेंगे तो ये बड़ा हो जाएगा। तो अब टेक्स्ट के भी बहुत सारे ऑप्शन खुलते हैं, वो आप सीख लीजिए। पहला है एडिट। अगर यहाँ पर हमसे कोई गलत टेक्स्ट मतलब दब गया है, लिख गया है, तो हम क्या करेंगे, एडिट पर जाएंगे, इसको वापस से एडिट कर लेंगे। यहाँ पर जो भी हमें करेक्शन करना होगा हम कर लेंगे। दूसरा आता है फॉन्ट। फॉन्ट से मतलब होता है आपको चेंज करना है कि स्टाइल इसकी चेंज करनी है, ये वाली करनी है, बोल्ड वाली, तो हम बोल्ड कर देंगे। तो ये देखिए बोल्ड आ गया, ठीक है। तो यहाँ से फॉन्ट चेंज कर लेंगे। अब आता है ट्रिम। ट्रिम का मतलब इसमें कोई इफेक्ट, ट्रिम क्लिप के लिए सही रहता है क्योंकि इसके लिए इन्होंने डेड कर रखा है, क्योंकि हम इसमें ट्रिम क्या करेंगे, इसमें तो हम एडिट कर सकते हैं, तो इसको छोड़िए। अब आता है ये एनिमेशन होते हैं नीचे, मतलब ये जो दिख रहे हैं ना आपको, in animation, overlap animation, out animation, ये तीन होते हैं एनिमेशन। तो इस पहले मैं कलर चेंज करती हूँ फिर आपको दिखाती हूँ, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इस पर सिलेक्ट करेंगे, ये आता है ऑप्शन कलर का, तो हम पहले कलर इसका रेड कर लेते हैं। रेड जो भी आपको चाहिए, बहुत सारे इसमें कलर हैं, क्लिक कर देंगे तो ये रेड कलर में हो गया, ठीक है। अब इसके बाद आता है नीचे अल्फा। अल्फा का मतलब होता है इसको आपको थोड़ा सा लाइट करना है। देखिएगा नीचे मैं करूँगी, ये देखिए हल्का सा ये लाइट होता जा रहा है, हो रहा है ना, बिल्कुल हल्का सा। तो इस तरीके से आप इसको थोड़ा बहुत चेंज कर सकते हैं। इसके बाद आता है रोटेड, तो इससे जो टेक्स्ट है ये रोटेड हो जाएगा, ये देखिए, ठीक है, ठीक। तो ये आप समझ चुके होंगे रोटेड वाला। ब्लेंडिंग, ब्लेंडिंग का मतलब होता है ओवरले करना किसी चीज़ के ऊपर, मतलब इसके ऊपर हल्के से कोई इफेक्ट देना। देखिए मल्टीप्लाई, ये अलग अलग आ जाएंगे, थोड़े से चेंजेस आ जाते हैं, ये देखिए, मतलब उसी टेक्स्ट के ऊपर कुछ और टाइप के इफेक्ट आ जाते हैं, बॉन्ड वो हो जाती है इसकी तो यहाँ पर हम नॉर्मल कर देते हैं। तो ये भी आप समझ गए होंगे ब्लेंडिंग। अब आता है टेक्स्ट ऑप्शन, इस पर हम जाएंगे तो यहाँ पर अगर हम ऐसे कर देंगे, ये कब के लिए होता है, जब हमने नीचे और भी लाइन लिखी हुई है, जैसे ये है एडिट करके हम और भी कुछ लिख देते हैं कि कर दिया। अब ये तीन चार लाइन में आ गया। अब हम जाएंगे टेक्स्ट ऑप्शन पे, अगर हम ऐसे कर देंगे तो ये देखिए इस तरीके से आ गया, किनारे से बिल्कुल एक सा है और वहाँ बाकी अगर हम ये कर देंगे तो ये बीचों बीच इस तरीके से दिखेगा, इस तरफ कर देंगे तो ये इस तरीके से दिखेगा। आप समझ रहे हो ना मेरी बात को। और अगर हम यू कर देंगे तो इसके अंदर अंडरलाइन आ जाएगी और इसको हम इस तरीके से करेंगे तो ये मतलब टेक्स्ट दूर दूर हो जाएंगे, पास पास हो जाएंगे, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप कर सकते हो। तो हम वापस इसको बैक करेंगे और अब आप समझ गए होंगे। अब आता है आउटलाइन। आउटलाइन का मतलब होता है कि आप इसमें आउटलाइन दे सकते हो। जैसे हम इनेबल कर देते हैं तो ये एक ब्लैक कलर सेलेक्ट था तो यहाँ पर आउटलाइन ब्लैक कलर की आ गई। मान के चलिए हम यहाँ पर वाइट कलर सेलेक्ट कर लेंगे तो आउटलाइन हमारी वाइट कलर की आ गई। अब आउटलाइन को आप थोड़ा सा मोटा रखना चाहते हैं तो मोटा रख सकते हो, ठीक है। इस तरीके से आप बहुत कम हल्का सा देना चाहते हैं आउटलाइन तो हल्की सी दे सकते हो, इस तरीके से आप कर सकते हो। तो हम इसको डिसेबल कर देते हैं, वापस से हम बैक हो जाएंगे। अब आता है शेडो। शेडो का मतलब होता है इसमें आप हल्की सी शेडो दे सकते हो, छाँव दे सकते हो। तो हम इसको इनेबल करेंगे तो हम इसमें मान के चलिए ब्लू कलर ले रहे हैं तो हल्की सी देखिए ब्लू का टच आ रहा है, शेडो सी आ रही है। इसको हम थोड़ा सा चेंज करेंगे तो ये शेडो नीचे की तरफ भाग रही है और एंगल हम करेंगे तो इस तरीके से सीधा सीधी हो जाएगी, ठीक है। तो शेडो को भी आप अलग तरीके से कर सकते हो, कैसे आपको थ्री डी में करना है, आगे की तरफ भागे या पीछे की तरफ शेडो दिखे या ऊपर की तरफ नीचे की तरफ, इस तरीके से आप कर सकते हो, ठीक है। तो इसको हम डिसेबल कर देते हैं, वापस से हम चलेंगे। शेडो के बाद है ग्लो। ग्लो भी आप इसी तरीके से है, ये देखिए मतलब एक जैसे ग्लो नहीं होता है, एक शाइन सी होती है, चमक होती है, उसी तरीके से ये आ जाएगा, ठीक है। तो इसको भी आप करके देख लीजिएगा। अब हम चलते हैं बैकग्राउंड, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। तो बैकग्राउंड के लिए हम क्या करेंगे, इनेबल करेंगे। जैसे ही हम इनेबल करेंगे तो ब्लैक कलर सेलेक्ट था ना, तो इसने पूरा ब्लैक बैकग्राउंड ले लिया है। अब मान के चलो हमें ब्लू कलर करना है तो हम ब्लू कर लेंगे, ठीक है। अब ब्लू में मान के चलो ये रेड जो है ये अच्छा नहीं दिख रहा है, तो हम क्या करेंगे, ये जो हमारा लिखा हुआ है kinemaster, कलर को चेंज कर देंगे, कलर पे जाके हम वाइट कर देंगे, ये देखिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप टेक्स्ट का कलर भी चेंज कर सकते हो, बैकग्राउंड का भी कर सकते हो। बैकग्राउंड पर जाएंगे तो ये जो पीछे नीली नीली पट्टी दिख रही है ना, उसका कलर चेंज होगा, ठीक है। तो इस तरीके से फुल विथ बैकग्राउंड का मतलब होता है पूरे में बैकग्राउंड आ जाएगा, ये देखिए, ठीक है। इसको हम बंद कर देंगे तो ये उतने पार्ट में आएगा जितने में आपने टेक्स्ट को लिखा है। तो ये ये चीज़ हो गई। अब यहाँ पर इतनी चीज़ है आपके काम की। अब आते हैं एनिमेशन पे। तो सबसे पहले हम टेक्स्ट का कलर फिर से चेंज कर देते हैं क्योंकि वाइट कलर जच नहीं रहा है अच्छा, तो हमने रेड कर दिया। अब आप देखिए एनिमेशन का क्या मतलब होता है। हम गए इन एनिमेशन, इनका मतलब होता है अंदर की तरफ एनिमेशन होगा। फेड किया हमने तो ये देखिए इस तरीके का आया। पॉपअप किया तो ये इस तरीके से आएगा, ठीक है। जैसे मैं आपको दिखा देती हूँ, ये मैंने किया, इतने पार्ट में मैंने टेक्स्ट को रखा। तो अब जब भी ये आएगा ये इस तरीके का आएगा, ठीक है। और अब हम करेंगे स्लाइड लेफ्ट, तो ये इस तरीके से आएगा। अप करेंगे तो इस तरीके से आएगा, क्लॉकवाइज करेंगे तो ये घूम के आएगा, ठीक है। तो ये बहुत सारे इसमें आपको इफेक्ट मिलेंगे। ये सिर्फ टेक्स्ट के लिए इफेक्ट है, ठीक है, क्योंकि हम टेक्स्ट को सिलेक्ट करें हैं तो टेक्स्ट के ही ये सारे इफेक्ट हैं। अब ये होता है ना लाइन लिखने वाला, ये देखिए इसी से आता है लेटर बाय लेटर करके। अब आप लोग कहते हैं जैसे कुछ बोल रहे हैं ऊपर लिख के आता है रेसिपी में कि इसमें हम जीरा डालेंगे या कुछ भी लिख के आता है, तो इस तरीके से आप दे सकते हो। देखिए एक एक करके लिख के आएगा। अब आप चाहते हैं कि ये जो लिख के आ रहा है बहुत स्लो मोशन में आए, धीरे धीरे आए, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इफेक्ट पे जाएंगे और ये जो है ना लेटर बाई लेटर इस पर सिलेक्ट किए तो यहाँ से हम इसको बढ़ा घटा घटा सकते हैं। ये देखिए टाइमिंग, अगर हम एक पे कर देंगे तो ये बहुत जल्दी आ जाएगा और इसको हम, ठीक है, तो इससे आप इसकी स्पीड को भी बढ़ा घटा सकते हैं। तो फिलहाल आप इसको नन कर देते हैं। तो इफेक्ट आपको समझ में आ गया होगा। ये होता है ओवरऑल एनिमेशन, इसमें अलग दूसरे टाइप के रहते हैं, ये देखिए, ठीक है। तो ये आप चेक कर लीजिएगा, आपको सारे मिल जाएंगे, जो पसंद हो इफेक्ट आप दे सकते हो। और एक चीज़ याद रखिए, जो आप सिलेक्ट करेंगे जिस लेयर को, वही इफेक्ट खुलेंगे, ठीक है। तो ये आप जितने भी आप इसमें डालेंगे ये नीचे लेयर बनती जाती है। जैसे एक हमने वीडियो लिया था तो ये वीडियो की लेयर बन गई, उसके नीचे हमने कुछ लिखा था तो ये टेक्स्ट की लेयर बन गई। अब मान के चलो हम इसमें कोई इमेज ले लेते हैं तो एक लेयर हमारी और बन जाएगी। ये देखिए मैंने इमेज ले ली, तो अब कितने बन गई नीचे, एक दो तीन, तीन बन गए। हम कोई और फोटो ले लेंगे या कुछ और लिख देंगे या कुछ भी कर लेंगे तो हमारी फिर से एक और बन जाएगी। ये देखिए बन गई ना चार। तो ये आपको बस उंगली से ऊपर नीचे करते जाना है तो सारी खुल जाएंगी और सब आपको नज़र आ रही है कि कौन सी कौन है। जिस पे भी आपको काम करना उसी पे उंगली दबा दी तो ये सिलेक्ट हो जाएगा, तो उसी पे आप सारे काम कर सकते हो। जिसको सिलेक्ट करेंगे उसी के सारे ऑप्शन खुल जाएंगे। तो फिलहाल हम इनको डिलीट कर देते हैं, हमें इनसे भी कोई मतलब नहीं है। और मान के चलो ये टेक्स्ट है, आप टेक्स्ट को भी बढ़ाना घटाना चाहते हैं तो इस तरह से उंगली से पकड़ के खींच दीजिए, तो ये उतने ही जगह पर, मतलब जितनी देर आप इसको रखना चाहते हैं उतने ही टाइम पे ये पहुंच जाएगा। ये देखिए, ठीक। तो लेयर का आपने टेक्स्ट भी सीख लिया। अब आता है हैंड राइटिंग। हैंड राइटिंग भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। हैंड राइटिंग पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पेंसिल का ऑप्शन आपको नज़र आएगा, तो पेंसिल के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। सबसे पहले हम पेंसिल सेलेक्ट करते हैं तो यहाँ पर हम अपनी उंगली से इस तरह से कुछ लिख सकते हैं। जैसे मैं लिख देती हूँ रक्षा, ठीक है। तो इस तरीके से आप लिख सकते हो। यहाँ पर आप इसको कर देंगे तो बैक हो जाएंगे, तो सारे चले जाएंगे धीरे धीरे धीरे। ये देखिए, तो पेंसिल का आपको समझ में आ गया होगा। अब मैं आपको बताती हूँ दूसरा। दूसरे देखिए तो इसी तरीके से ये ब्रश होता है। ब्रश में मतलब थोड़ा सा हल्का सा इफेक्ट टाइप का रहता है इस तरीके का, ठीक है। तो ये भी धीरे धीरे मैं सब बता रही हूँ आपको।
ठीक है, ये एरो होता है, किसी चीज़ को हमें इंडिकेट करना है, जैसे मैं किसी फ़ोटो फ्रेम के बारे में बता रही हूँ तो मैं इस तरीके से कर दूंगी कि ये साइड में आप फ़ोटो फ्रेम देख रहे हैं ना, ये इसमें मेरी फ़ोटो है, तो इस तरीके से आप एरो बना सकते हो। अगला जो है इसमें डबल एरो हो जाएगा, यानी कि दोनों साइड से एरो हो जाएगा, ठीक। और ये जो है ना इसमें क्रॉस क्रॉस कर देंगे तो ये क्रॉस का निशान आ जाएगा इस तरीके से, ठीक है। कभी कभी हमें ज़रूरत इसकी भी पड़ जाती है, ये करेंगे तो ये इस तरीके से आ जाएगा, इसको सिलेक्ट करेंगे तो ये सर्कल में आ जाएगा, इसको करेंगे बॉक्स तो ये इस तरीके से आ जाएगा। तो हमें ज़रूरत नहीं पड़ती है किसी चीज़ को हाईलाइट करने की कि ये देखिए यहाँ पर, तो ये गोले में आ जाएगा, ठीक। अब आता है कलर, ये होता है कलर, इससे आप कलर ले सकते हो। अब आप कुछ भी करोगे तो वो ब्लू कलर में आएगा, ये देखिए, ठीक है। तो यहाँ से कलर सेलेक्ट कर सकते हैं। ये होता है इरेजर, इरेजर से आप इरेज कर सकते हो किसी चीज़ को, ठीक है। ये देखिए एक बार में ये सारा इरेज हो जाएगा। अब आता इरेजर का भी आप कलर चेंज कर सकते हैं यहाँ से, इरेजर हो गया, इससे एक बार में पूरा इरेज हो जाएगा। और ये जो है इसका साइज़ चेंज कर सकते हैं, मतलब इरेजर का आपको साइज़ बड़ा लेना है तो आप बड़ा ये आ जाएगा, छोटा लेना है तो छोटा आ जाएगा। तो इस तरीके से इरेजर का यूज कर सकते हो। तो ये हो गए हमारे लेयर वाला ऑप्शन। अब आप लोग जो हमेशा कहते हो कि मैम हम वॉइस ओवर कैसे करें, तो इसमें वॉइस ओवर करना बहुत आसान होता है। आपको सबसे पहले क्या करना है, आपको अपनी मेन जो वॉइस है उसको बंद कर देना है, ठीक है, क्योंकि मेन बंद करेंगे तभी तो दूसरी आपको सुनाई देगी। अब यहाँ पर जाएंगे हम रिकॉर्डिंग पर, रिकॉर्डिंग पर जाएंगे और हम जैसे ही स्टार्ट करेंगे तो ये चलना शुरू हो जाएगा, तो हमें तुरंत ही अपना बोलना शुरू कर देना है, ठीक है। तो हम बोलना शुरू करेंगे। हाय एवरीवन, मैं हूं Raksha और आप देख रहे हैं raksha ki rasoi। आज मैं आपके लिए kinemaster की वीडियो लेकर के आई हूं, आपको बहुत पसंद आएगी, ठीक। हम इसको बंद कर देंगे। अब हम इसको चला के देखेंगे, देखिए नीचे आ गई होगी नीली पट्टी, रिकॉर्डिंग की नीली पट्टी आती है। हाय एवरीवन, मैं हूं Raksha और आप देख रहे हैं raksha ki rasoi। आज मैं आपके लिए kinemaster की वीडियो लेकर, तो ये तो वॉइस ओवर होता है, जैसे आपने कोई रेसिपी की वीडियो बनाई उसमें आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा तो मैं वही ले लेती हूँ, ठीक है। तो ये देखिए इसमें आवाज़ आ रही है। अब हम चाहते हैं कि ये जो आवाज़ आ रही है छन छन की, क्योंकि अभी तो इसमें मतलब तलने की आवाज़ आ रही है, कभी कभी बर्तनों की आवाज़ आती है, पीछे बच्चे रो रहे होते हैं, शोर शराबा होता है, तो हम इसको बस क्लिक करेंगे, इसको बंद कर देंगे और अब हम रिकॉर्डिंग पे जाएंगे, स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर मैं साबूदाना के उत्पम बना रही हूँ जो कि बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो बस तवे पर थोड़ा सा तेल ले करके हम इसको बढ़िया से उलट पलट करते हुए सेक लेंगे। तो जो लोग मुझसे कहते हैं ना कि मैम पीछे बर्तनों की आवाज़ आती है, तो वो इसी तरीके से ख़त्म की जाती है। अब देखिएगा, तो यहाँ पर मैं साबूदाना के उत्पम बना रही हूँ जो कि बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो बस तवे पर थोड़ा सा तेल लेकर के हम इसको बढ़िया से अब यहाँ पर मुझे मान के चलो इसकी स्पीड बढ़ानी है तो हम स्पीड पे जाएंगे और इसकी स्पीड को बढ़ा देंगे। अब देखिएगा, तो यहाँ पर मैं साबूदाना के उत्पम बना रही हूँ जो कि बहुत ही टेस्टी बनते हैं। तो बस तवे पर थोड़ा सा तेल लेकर के हम इसको बढ़िया से उलट पलट करते हुए सेक लेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से हम रिकॉर्डिंग का यूज करते हैं। अब रिकॉर्डिंग को भी मान के चलो हमसे कहीं गलती हो गई, कट करना है तो हम उसको भी कर सकते हैं। टेस्टी बनते हैं तो बस तो बस यहाँ से हमें कट करना है तो बस तो हम यहीं पर सिलेक्ट कर देंगे।
बस तवे
और ये जो लाइन है ना रेड कलर की, ये जहाँ होगी वहीं से कटिंग होगी। तो यहाँ पर जब आप इसको नीली लाइन को सिलेक्ट करोगे तो ये नीली लाइन के ऑप्शन खुल जाएंगे। इसमें यही चीज़ है कि जिस चीज़ को आप सिलेक्ट करेंगे उसी के ऑप्शन खुलेंगे। तो ब्लू लाइन को करेंगे तो रिकॉर्डिंग के ऑप्शन खुलेंगे। तो देखिए रिप्लेस वहीं पे आ गया, मिक्सर आ गया। इसको भी आप साइलेंट कर सकते हो, जो आपने अभी बोली है ना इसको भी साइलेंट कर सकते हो। ठीक है, तो वॉइस चेंजर, इसकी भी आवाज़ को आप चेंज कर सकते हो। केवल आप चाहते हैं कि केवल इतनी सी क्लिप हमारी चेंज हो जाए तो यहीं से आप चेंज कर सकते हो। तो बस इसको हम कट करेंगे, नीचे जाएंगे तो यहाँ पर ट्रिम का ऑप्शन है, इसको जाएंगे तो राइट वाला कट करना है तो ये राइट वाला कट हो गया। तो यहाँ से हम वापस से फिर से कर्सर ले जाएंगे और आगे से फिर से रिकॉर्डिंग करना शुरू कर देंगे। क्योंकि कुछ लोग होते हैं ना कि कंटिन्यू नहीं बोल पाते, कुछ लोग क्या मैं भी नहीं बोल पाती हूँ, कभी सांस भर जाती है या शोर शराबा होने लगता है तो वहीं मैं रुक जाती हूँ और उतनी नीली वाली पट्टी को कट कर देती हूँ, फिर वहीं से स्टार्ट कर देती हूँ आगे की रिकॉर्डिंग करना। ठीक है, तो इस तरीके से आप रिकॉर्डिंग कर सकते हो। अब आता है ऑडियो। ऑडियो का मतलब होता है कि इसमें आप जैसे ऊपर से म्यूजिक डालना चाहते हो तो आप ये ऑडियो पे गए तो यहाँ पर आपकी जो भी म्यूजिक हो आप डाल सकते हो। यहाँ पर kinemaster भी कुछ बैकग्राउंड म्यूजिक देता है तो उनका यूज़ भी आप कर सकते हो। जैसे तो हम प्लस पर दबा देंगे और अब हम सुनेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से आप बैकग्राउंड म्यूजिक या गाना वगैरह देना चाहते हैं तो वो दे सकते हो। तो ये आपने समझ लिया सब कुछ। अब आते हैं साइड वाले पोर्शन पे। तो देखिए इसको आप दबाएंगे जैसे ही तो आप पहुंच जाएंगे बाहर। ये देखिए बाहर पहुंच गए आप, तो वापस से हम वहीं चलते हैं, फिर से हम क्लिक कर देंगे। ये आप अंडू रीडू समझ ही गए होंगे, कोई गलती हो जाए तो इसको दबा दीजिए, वापस से आ जाएंगे आप वहीं पर, और ये जो आगे का बढ़ जाता है। ठीक है, अब ये जो पार्ट देख रहे हैं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कई बार क्या होता है, हम वीडियो के लिए फ़ोटो मतलब थंबनेल के लिए फ़ोटो नहीं ले पाते हैं। ठीक, तो हम सोचते हैं कि हमें वीडियो में से ही कोई पार्ट ऐसा पसंद आ जाता है कि हम सोचते हैं इसको हम बाहर कवर फ़ोटो में लगा दें। ठीक, तो हमने ही मान के चलो ये हमें पसंद आया, ये वाला, ये वाला। ठीक, तो हम इसको ये पसंद आया तो हम क्या करेंगे, अभी इसको सिलेक्ट नहीं करेंगे इस पट्टी को, बिना सिलेक्ट करे हम ये जो लाल लाइन है ना इसको हम वहीं लेके जाएंगे और ये जो बॉक्स दिख रहा है ना इस पर क्लिक करेंगे तो कैप्चर एंड सेव, हम कैप्चर कर देंगे और वो सेव हो जाएगा गैलरी में। तो देखिएगा हम जैसे ही करेंगे तो ये वाली फ़ोटो जो है हमारी गैलरी में पहुंच जाएगी, तो हम उसका यूज कहीं पर भी कर सकते हैं। तो मैं क्लिक करती हूँ, अब मैं आपको दिखाती हूँ गैलरी में जाके।
ये देखिए आ गई, हमने यही चीज़ ली थी ना, तो ये हमें एक फ़ोटो मिल गई अपने आ, मतलब वीडियो से। और अब फिर सॉरी सिलेक्ट नहीं करना है, फिर हम जाएंगे तो capture and add as clip, मतलब जब कैप्चर करेंगे तो यही क्लिप आपके किनारे पर जुड़ जाएगी। देखिए ये फ़ोटो जुड़ गई ना, तो ऊपर वाला ऑप्शन करेंगे तो गैलरी में पहुंच जाएगी, नीचे वाला करेंगे तो यहीं पर साइड में आ जाएगी, ठीक है। और फिर हम जाएंगे, फिर हमें कैप्चर एंड ऐड लेयर, अगर तीसरा ऑप्शन करेंगे तो ये लेयर के रूप में ऐड हो जाएगी, मतलब इसी के ऊपर चढ़ जाएगी। तो देखिए ये देखिए आ गई दूसरी लेयर आ गई। तो आप चाहे तो यहाँ पर इसको साइड में लगा सकते हो कहीं पर भी, या इसके ऊपर पूरे भाग में चढ़ा सकते हो इस तरीके से, तो ये भी आप कर सकते हो, ठीक। तो ये आपको समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं, ये होती है सेटिंग। तो सेटिंग पर आपको यहाँ पर कोई छेड़खानी नहीं करनी है, मैं आगे एक वीडियो बना दूंगी, केवल आपको एक चीज़ याद रखनी है, आपको जाना है वीडियो पर, वीडियो पर जा नहीं नहीं बस सेटिंग पर कुछ नहीं करना, सीधा से जाइएगा और यहाँ पर एक सेटिंग जरूर कर दीजिएगा। ये लिखा है ना audio fade out end of project, इसको आप डिसेबल ही रखना, अगर ऑन है तो इसको डिसेबल कर देना। इससे क्या होता है, जब वीडियो आखिरी में ख़त्म होती है तो आवाज़ दबने लगती है, तो इसको आप डिसेबल कर देंगे तो आखिरी तक बिल्कुल आपकी आवाज़ दबेगी नहीं, ज्यों की त्यों आएगी, ठीक है। तो इसको डिसेबल करना है, बस इतना याद रखिए। और ये स्टार्ट के लिए होता है यह चीज़, तो इसको भी आपको डिसेबल करके रखना है। तो सेटिंग भी आपने सीख ली है। अब हम चलते हैं नीचे, तो इसको आप ऑप्शन को क्लिक करेंगे तो ये इस तरीके से आ जाएगा। ये जो क्लिप है ना, जैसी जैसी ये चलेगी तो आपको ये नीचे दिखने लगेगा सब कुछ। तो मतलब पास से आपको देखना है तो यहाँ पर आपको इस तरीके से आ जाएगा, तो इसमें भी आपको सहूलियत हो जाएगी। तो वापस से हम इसको ज्यों का त्यों कर देते हैं। अब इसके बाद आता है ये नीचे वाला ऑप्शन, इस करेंगे तो ये आपको उस क्लिप के आखिरी में पहुंचा देगी, यानी कि एंडिंग में पहुंचा देती है। आप जहां पर भी इस कर्सर को रखेंगे, जैसे मान के चलो मैं यहाँ पर रख रही हूँ, तो ये मुझे इस क्लिप के आखिरी में पहुंचा देगी। ये देखिए इस क्लिप के बिल्कुल एंडिंग में ये आपको पहुंचा देता है। तो ये भी सारे ऑप्शन हो गए। और ये जो ऑप्शन है ये वाला, ये केवल स्टार्टिंग का होता है, मतलब इससे चलना स्टार्ट हो जाती है आपकी क्लिप। और इसके बाद ये जो ऊपर ऑप्शन देख रहे हैं, इस पर क्लिक करेंगे तो ये एक्सपोर्ट के लिए बोलेगा कि इस क्लिप को आपको एक्सपोर्ट करना है, मतलब अपने गैलरी में पहुंचाना है। तो देखिए यहाँ पर आप फुल एच डी भी कर सकते हो, क्वालिटी हाई एच डी भी कर सकते हो, लेकिन मैं हमेशा अपने वीडियो एच डी में करती हूँ, ठीक है। तो आपकी ऊपर है आप कैसी क्वालिटी रखना चाहते हैं, क्योंकि जितनी अच्छी आप क्वालिटी रखेंगे समझ लीजिए नेट आपका उतना ही ज़्यादा जाएगा। तो कुछ लोग एच डी में करते हैं, कुछ लोग फोर अस्सी में करते हैं, बट मैं हमेशा एच डी में रखती हूँ अपने वीडियो को। और इसके बाद सेव एज वीडियो कर देंगे तो यहाँ पर ये सेव होने लगेगा। तो फिलहाल हम कैंसिल कर देते हैं। और यहाँ पर मैं आपको कुछ और भी दिखाना चाहती हूँ, इसको हम बैक करेंगे।
तो यहाँ से हम जाएंगे वापस। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं ना थ्री डॉट है, ये सारी मेरे वीडियो की एडिटिंग है। तो यहाँ पर थ्री डॉट पर हम जाएंगे और यहाँ पर आप देखिए आप रीनेम मतलब नाम भी दे सकते हो। जैसे मैंने डाला था ना kinemaster editing app, तो यहाँ पर हम इसका नाम भी चेंज कर सकते हैं। फिर हम जाएंगे यहाँ पर हम डुप्लीकेट, यहाँ पर हम एक डुप्लीकेट फाइल बना सकते हैं। मतलब जितनी हमने एडिटिंग करी है, हम सोच चाहे कि डिलीट ना हो जाए, कोई प्रॉब्लम हो जाए, तो हम उसकी एक डुप्लीकेट फाइल बना सकते हैं। तो डुप्लीकेट फाइल के लिए भी वो हमसे पूछ रहा है कि आपको कौन सा रेशियो चाहिए, तो यहाँ पर आप चाहें तो उसको नौ बाई सोलह में भी रख सकते हैं। तो हम डुप्लीकेट फाइल बना देंगे तो एक और हमारी फाइल बन गई। तो हमारे पास दो रहेंगी तो कोई गड़बड़ हो जाएगी तो उससे दिक्कत नहीं होती है। तो यहाँ से आप फाइल को डिलीट भी कर सकते हो, पूरी की पूरी फाइल आपको डिलीट करनी है तो कर दीजिए। तो मैंने डिलीट कर दी, तो मैंने डुप्लीकेट बनाई थी तो मेरे पास अभी एक फाइल है। तो बस इस तरीके से आप किसी भी वीडियो को एडिट कर सकते हैं। I hope आपको आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। मैंने पूरी कोशिश की है आपको समझाने की। तो ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोस देखने के लिए फ्रेंड्स आप मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और अगर आपके मन में कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे बता सकते हो। और भी कुछ था इसमें सिखाने को, बट वीडियो बहुत लंबा हो रहा था, तो मैं आपको आगे आने वाले वीडियो में बताऊंगी, ठीक है।